हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कक्षा तीन की हिंदी की कार्यपत्रिका नंबर 83 ए करेंगे। दिनांक है इसकी 30 सितंबर 2021 और ये worksheet आपके पाठ्य पुस्तक रिमझिम के पाठ tiptipwa से ली गई है। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। आज आपकी दो worksheet आई हैं, ए और बी। अभी हम ए कर रहे हैं जो कि hindi की है, बी हमारे चैनल पर पहले से ही अपलोड कर दी गई है, आप जाकर देख सकते हैं। पाठ है आपका tiptipwa। तो इस पार्ट में क्या होता है, tiptipwa बारिश को कहा जाता है। तो बुढ़िया जो है अपने पोते से पोते से कहती है कि देखो tiptipwa बहुत परेशान कर रहा है। तभी शेर वहाँ पर खड़ा होता है और वो ये चीज़ सुन लेता है। तो उसे लगता है कि tiptipwa कोई बहुत बड़ी चीज़ है जो कि शेर को भी मार सकती है। तो उसके बाद वो क्या-क्या होता है, कैसे होता है, ये सब जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाइए। डिस्क्रिप्शन में आ, मैंने इस चैप्टर की लिंक दे रखी है और ये चैप्टर हमारे चैनल पे एनिमेटेड में अपलोड है। जैसे आप कार्टून्स देखते होंगे उसी तरीके से ये चैप्टर भी अगर आप देखेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा। तो डिस्क्रिप्शन में जाकर चैप्टर को देख लीजिए, जिससे आपको worksheet करने में भी आसानी रहेगी। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, आपने अपने पाठ्य पुस्तक का पाठ tiptipwa आनंद के साथ बोलकर पढ़ा और जाना कि कहानी का नाम tiptipwa क्यों रखा गया। अब आइए पाठ से ली गई निम्नलिखित पंक्तियों को फिर से पढ़ते हैं। सारा गांव बारिश से परेशान था। बुढ़िया की झोपड़ी में पानी जगह जगह से टपक रहा था, टिप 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 टिप। इस बात से बेखबर पोता दादी की गोद में लेटा कहानी सुनने के लिए मचल रहा था। बुढ़िया खींच कर बोली, अरे बचवा, का कहानी सुनाए, ये tiptipwa से जान बचे तब ना। ठीक है, सो ये देखिए, ये पोता है, ये दादी है। बारिश हो रही है बहुत ज़ोर से। सो अब पहला प्रश्न है, चलिए अब पाठ से संबंधित कुछ प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में लिखते हैं। पहला है, बुढ़िया किस चीज़ से परेशान थी? इसका आंसर हो जाएगा बारिश से, बारिश से। दूसरा है, बुढ़िया से कहानी कौन सुनना चाहता था? तो उनका पोता। तीसरा है, बुढ़िया अपनी जान किससे बचाना चाहती थी? इसका आंसर हो जाएगा tiptipwa। ठीक है, अब दूसरा प्रश्न है, बच्चों बारिश के मौसम में आप अधिकतर क्या खाते हैं? नीचे दिए गए चित्रों में से ढूंढकर उस पर सही का निशान लगाइए। तो बारिश के मौसम में पकौड़ा, चाय, ये सभी जो है खाते हैं, है ना। तो इस पर आप निशान लगा दीजिएगा। तीसरा है, बच्चों क्या आपको भी किसी चीज़ से डर लगता है? अगर हाँ तो उस चीज़ का नाम लिखिए। तो लिख सकते हैं मुझे सांप से डर लगता है, या किसी से भी डर लगता हो तो लिख सकते हैं आप लोग। उसके बाद है, आओ बातचीत करें। सो एक बेटी है, एक लड़की है मतलब, और एक जो है कोई भी हो सकता है, अंकल हो सकते हैं इसके। तो ये बोल रहे होंगे शुभ प्रभात अंकल, और ये बोल रहे होंगे शुभ प्रभात बेटा कैसे हो। ठीक है, तो इस तरीके से जो है आप संवाद करवा सकते हैं, ये देख लीजिए। ठीक है ना। सो worksheet यहीं कंप्लीट होती है। आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। सो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।